हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप लोग? क्या हाल है आप सभी के? उम्मीद है ठंड में सभी बचे होंगे। बच्चा लोग, ठंड इतनी पड़ रही है कि बहुत ज्यादा छोटे हो गए हैं सबके, मतलब दिन छोटे हो गए हैं, दिन छोटे हो गए, दिन की बात हो रही है, कुछ और मत समझिएगा। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो अकाउंटेंसी का एक एग्जाम देने वाले हैं उसका आपको पेपर प्रेजेंटेशन कैसी रखनी है। उसको स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9690105047 whatsapp number है। यहाँ पे व्हाट्सएप करके आप मेरे ग्रुप्स में ऐड हो सकते हैं, डाउट्स वगैरह मुझसे पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी इंस्टाग्राम आईडी मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। देखिए, अकाउंटेंसी का जो एग्जाम आप देंगे, आपको पेपर के लिए क्या-क्या करना है, किन चीजों को अवॉइड करना है और किन-किन चीजों का ध्यान रखना है, वो मैं आपको बताऊँगा आज की वीडियो में। ये आपके सामने मैंने एक टॉपर की आंसर शीट के फोटो का पीडीएफ लिया है ताकि मैं इससे आपको डिटेल में समझा पाऊँ कि क्या होने वाला है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी ये आपको लाइनें दिख रही हैं। जी हाँ, तो हो सकता है आपकी कॉपी में ये ऑलरेडी बनी ना आए, ठीक है ना। ये आपको सबसे पहले करना है कि जहाँ जहाँ आप क्वेश्चंस करने वाले हो वहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी बराबर की तरह का से लाइन यहाँ पर करनी है। यहाँ पे तो मेरे ख्याल से आपको नीड नहीं पड़ेगी क्योंकि शायद आपकी जो बोर्ड की कॉपीज होंगी उसमें लाइन आएगी, लेकिन यहाँ पे आपको स्केल से लाइनिंग करनी है। देन उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि आप किस पार्ट को करने वाले हो। आपका जो पेपर होता है वो पार्ट वाइज होता है, specially accountancy part A part B कर होता है। ऐसा मत करिएगा कि आप अटेम्प्ट पार्ट बी कर रहे हैं पहले, लेकिन आपने उसको लिखा नहीं, मेंशन नहीं करा, ये आपको नहीं करना है। दूसरी चीज आपको विशेष ध्यान रखनी है, क्या जो आप एमसीक्यू करने वाले हो उसमें फॉर एग्जांपल जैसे किसी फर्स्ट का आंसर ए है, बहुत से होशियार जो होते हैं वो बस इतना ही छोड़ देते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है कि सर ये बाकी अब एग्जामिनर की ड्यूटी है वो लिख देगा, नहीं, आप जो आंसर लिखोगे फर्स्ट का आंसर ए और ए ऑप्शन है क्या, वो आपको पूरा प्रॉपर लिखना है। वही मैं अगर न्यूमेरिकल की बात करूँ, अगर एमसीक्यू न्यूमेरिकल में है अगर एमसीक्यू में न्यूमेरिकल है तो उसका आपको सॉल्यूशन भी शो करना है, ध्यान रखिएगा। आप ऐसा मत करना कि डायरेक्ट आंसर लिख के भूला, ऐसा आपको नहीं करना है, उसका सॉल्यूशन आपको शो करना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख रहे होंगे एक चीज, हर क्वेश्चन के बाद एक लाइन छोड़ी गई है, बस आपको एक एक कैलकुलेशन के बाद भी लाइनें छोड़नी है। अगर आप किसी थ्योरी का आंसर लिखोगे तो आपको जो आंसर लिखना है वो पूरा का पूरा पैराग्राफ में नहीं करना है, वो आपको पॉइंट्स में करना है। यानी कि आपने एक सॉल्व, मान लीजिए आपने सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाला, उसके बाद एक लाइन छोड़ी, फिर जो निकाला उसके बाद एक लाइन छोड़ी, ताकि जो एग्जामिनर है उसको मालूम रहे कि अच्छा यहाँ सेक्रीफाइस रेशियो निकाला है, यहाँ गुडविल का ट्रीटमेंट किया है, बांटा गया है, यहाँ ये किया गया है, इस तरीके से। इन बातों का आपको विशेषतर ध्यान देना है। प्लस एक चीज आपको अपने माइंड से बिल्कुल हटा देनी है कि सर अगर हम नंबरिंग ऊपर नीचे कर देंगे कि पहला पहला कर दिया या चौथा कर दिया, ऐसा कर देंगे तो एग्जामिनर हमारे कॉपी या नंबर काट देगा। नहीं, आपको क्या करना है, जो क्वेश्चंस आपको आ रहे हैं सबसे पहले उनको अटेम्प्ट करिए, वो भी बहुत अच्छे से। क्या होता है, हर एग्जामिनर को कम से कम 25 से 30 कॉपियाँ एक दिन में चेक करनी होती है। तो हम एग्जामिनर इतना डीपली नहीं घुसते। हम डीपली कब घुसेंगे, जब आपने शुरुआत के जो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं उनको सही से नहीं लिखा। इट मीन्स एग्जामिनर समझ गया कि ये जो बच्चा है वो कितना पढ़ने वाला है। लेकिन अगर आपने शुरुआत में ही उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है जो आपको अच्छे से आ रहे हैं, आप 100% श्योर हो कि हाँ इसका आंसर यही है, आपको शुरुआत में उन्हीं क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, वो भी अच्छी राइटिंग में। दूसरी चीज, ये बच्चे जो रफ वर्क होता है, आपने किसी भी चीज को सॉल्व किया और आपने कहा कि ये रफ वर्क में शो कर दिया, अगर किसी की कैलकुलेशन आप दिखा रहे हो तो एग्जामिनर को आपको बकायदा नीचे दिखाना पड़ेगा कि सर देखो टू इंटू टू किया था इसलिए फोर आया है। यानी कि जो एग्जामिनर है उसको आपको बताना पड़ेगा देखो बच्चे ऐसे ऐसे हमने किया है, उसे आप समझो कि वो बिल्कुल अनजान है, उसे कुछ नहीं आता, आपको बस बताना पड़ेगा। जैसे हम किसी अनजान इंसान को रास्ता दिखाते हैं ना कि देखो अब लेफ्ट लेना है, अब राइट लेना है, अब गाड़ी धीरे चलानी है, अब तेज चलानी है, उस तरीके से। वो अलग बात है गाड़ी के पीछे आंटी बैठी है तो ब्रेक बार बार लेंगे, वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर आपको ये चीजें ध्यान में रखनी है। मोस्ट इंपोर्टेंट चीज आपको क्या ध्यान रखनी है, जो न्यूमेरिकल आपके ज्यादा नंबर के होते हैं जैसे कि कोई छह नंबर का न्यूमेरिकल है, कोई आठ नंबर का न्यूमेरिकल है, वहाँ पे आपको ये जो फॉर्मेट होता है, फॉर्मेट आपको किसी में नहीं छोड़ना, ये बात ध्यान रखिएगा। आप चाहे रिवैल्यूएशन बना रहे हो, चाहे पार्टनर्स कैपिटल बना रहे हो, या एंट्रीज पास कर रहे हो, बेसिक एंट्रीज पास कर रहे हो, किसी में भी फॉर्मेट को आपको नहीं छोड़ना है। फॉर्मेट पूरा बनाना है, लाइन बाय लाइन जितनी लाइन होती है, नरेशन लिखना है, अमाउंट लिखना है, इवन आपको टोटल भी करना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। दूसरी चीज, मान लीजिए किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं आ रहा है और आपने शुरुआत में वो क्वेश्चन किए हैं जो आपको आते थे, आपको जो क्वेश्चन नहीं आता है, जिसका आंसर आपको अच्छे से नहीं आता है, आपको उन्हें अटेम्प्ट करना है। क्योंकि अगर आपने शुरुआत में ये शो कर दिया ना कि यार देखो हमने आंसर सही करे हैं, तो एग्जामिनर आपने कुछ भी अगर लिखा है तो उसके मार्क्स आपको 110% देगा। देखिए यहाँ पे आपको एक थ्योरी दिख रही है क्वेश्चन नंबर फोर की। यहाँ पे बताया गया है कि रिजर्व कैपिटल की डेफिनेशन क्या है। अगर आप क्या करते, अगर ये लाइन नहीं खींचते तो क्या होता, ये जो डेफिनेशन है वो यहाँ तक रह जाती। अब यहाँ तक रह जाती तो एग्जामिनर के माइंड में ये आता कि यार चलो एक नंबर दे दे रहा हूँ, बहुत है। लेकिन अगर आप देखिए ये जो तीन लाइनें बन गई हैं, इससे क्या होगा, एग्जामिनर यहाँ पर कंफ्यूज हो जाएगा कि यार कितने नंबर दे सकते हैं, है ना। फिर आप देखिए यहाँ पर इन्होंने न्यूमेरिकल जो अटेम्प्ट किया है, पूरा फॉर्मेट बनाया है, डेट, पर्टिकुलर, एलएफ, ठीक है ना, डेबिट, क्रेडिट, एंट्री भी पास करी है, नरेशन भी डाला है, बॉक्स भी बनाया है, यानी कि <coughs> जहाँ जहाँ से आपको नंबर मिल सकते हैं इन चीजों को आपको छोड़ना नहीं है। कोई भी अमाउंट आपने कहाँ से निकाला, कैसे आया, कोई रेशियो, अब जैसे यहाँ पे इन्होंने कर दिया है ये सेव, ये गलती आपको नहीं करनी है, ठीक है ना, है ना, ये गलतियाँ आपको नहीं करनी है। आपने जो भी आंसर निकाला, जैसे आपने यहाँ पे आंसर निकाला होता और ये सब क्या होता, अगर हम सेक्रीफाइस रेशियो निकालें और गेन आ रहा होता तो आपको ब्रैकेट में करने के बाद वहाँ शो भी करते कि हाँ सर ये गेन आया है। तो अकाउंटेंसी के पेपर में आपको ये सारी बातें मोस्ट इंपॉर्टेंटली ध्यान रखनी है, ठीक है ना। बाकी मैं नेक्स्ट पार्ट लाने वाला हूँ जिसमें आपको बताऊँ कि आप कैसे अकाउंटेंसी में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, how to score good marks in accountancy, कैसे अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा। अपना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, love you all.